हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे कोचिंग क्लासेस में, जिसका नाम है VELOCITY COACHING CLASSES CHANDRAPUR। बच्चों, आज हम देखने वाले हैं Chapter Number 5 Oscillation का Lecture Number 5। बच्चों, आज का जो लेक्चर होने वाला है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही डरावने से इक्वेशंस हम लेने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और चलते हैं सफर के लिए। ठीक, तो बच्चों यहां पर आज हमें क्या पढ़ना है? तो आज हमें पढ़ना है composition of two simple harmonic motions having same period and along the same path. तो दो सिंपल हार्मोनिक मोशंस को देखना है जहां पर जिनका पीरियड सेम है और पाथ भी सेम है, राइट। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको। ठीक, तो सबसे पहले बच्चों हमें एक चीज कंसीडर करनी है, और वो क्या कंसीडर करनी है? Consider a particle subjected simultaneously to two simple harmonic motion. यानी पार्टिकल एक है जो दो अलग-अलग सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म कर रहा है और जिनका टाइम पीरियड क्या है, सेम है और पाथ भी क्या है, सेम है। ठीक, लेकिन उनका Amplitude और इनिशियल Phase अलग-अलग है। तो कैसा होता है, मान लीजिए आपने एक पार्टिकल लिया, उस पार्टिकल को आप क्या करोगे, पहले कम फोर्स में खींचोगे और जैसे ही उसे रिलीज कर दिया वो क्या करेगा, ऑसिलेट करना चालू करेगा। ठीक, उसके बाद हम क्या करते हैं, उसी पार्टिकल को थोड़ा सा ज्यादा फोर्स से खींच लेते हैं, जिसके कारण क्या होगा, उसका Amplitude भी बढ़ेगा और वो क्या करेगा, ऑसिलेट करेगा। ठीक है, तो यहां पर दो चीजें होती है, जब आप कम खींचते हो तो उसका Amplitude भी कम होता है और इनिशियल Phase भी कम होती है, लेकिन आप जब उस पार्टिकल को बहुत ज्यादा खींचते हो तो उसका Amplitude भी चेंज हो जाता है और उसका इनिशियल Phase भी चेंज हो जाता है। आई बात समझ में? तो यहां पर ये थोड़ा सा डायग्राम से देखते हैं। तो यहां पर बच्चों हमने दो दिखाए हैं ब्लॉक्स और यहां पर दो सर्कल्स भी दिखाए हैं। अब यहां पर देखिए, एक का इनिशियल Phase अलग है और दूसरे का इनिशियल Phase अलग है। ठीक, अब यहां पर पहले का इनिशियल Phase है फाइव वन और दूसरे का इनिशियल Phase है फाइव टू। अब यहां पर क्या करता है, दोनों को हमने अलग-अलग तरीके से खींच के रखा हुआ है, अलग-अलग फोर्स के साथ खींच के रखा हुआ है। अब यहां पर देखते हैं इनका टाइम पीरियड कैसा होता है। तो बच्चों देखिए, आप इनका टाइम पीरियड देखिए, दोनों एक ही टाइम पर पहुंचे, यानी इनका टाइम पीरियड सेम है। फिर से देखते हैं, तो यहां पर ये दोनों एक ही टाइम पीरियड में अपनी पोजीशन पे वापस आ रहे हैं। तो हम क्या कह सकते हैं, इनका भले ही Amplitude अलग-अलग हो, यहाँ पर, ठीक है, लेकिन इनका टाइम पीरियड और एंगुलर फ्रीक्वेंसी जो है वो सेम है, राइट। ओके, आगे बढ़ते हैं, इसको समझ में आया। अब यहाँ पर बच्चों दो इक्वेशंस मिलेंगे, एक तो है x1 के लिए और दूसरा है x2 के लिए। तो x1 के लिए क्या इक्वेशन मिलेगा? तो बच्चों x1 के लिए मिलेगा a1 sin omega t plus phi one. क्या मिला है हमें x1 के लिए? A1 sin omega t plus phi one. अब a1 क्या है? पहले का Amplitude है, और phi one क्या है? पहले का इनिशियल Phase है। उसी तरह से ये x2 भी मिल गया a2 sin omega t plus phi two. ये दो इक्वेशन तो बच्चों हमें मिल गए हैं यहां से। अब आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर हमने जो पहला इक्वेशन था उसको हमने क्या किया, एक्सपांड कर दिया। बच्चों आपको पता ही है साइन ए प्लस बी क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. इसी तरह से हमने इसको एक्सपांड कर दिया है, राइट। तो आगे बढ़ता है, तो यहां पर जैसे x2 भी ले लेंगे और इसको भी हम क्या करेंगे, इसको भी हम एक्सपांड कर देंगे, ठीक है, कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ये x1 और x2 दोनों को क्लब कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, नेट डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। तो नेट डिस्प्लेसमेंट क्या आ गया बच्चों, तो नेट डिस्प्लेसमेंट आ गया x1 प्लस x2 आ गया है। आगे बढ़ता है, अब इनको ऐड कर देंगे तो इतना बड़ा भयानक सा इक्वेशन मिल गया है। ये तो भी छोटा है, आगे के इक्वेशन और भी भयानक आने वाले हैं, ठीक। अब हम यहां पर क्या करेंगे, इसको फिर से एक्सपांड कर देंगे। तो इस तरह से ये एक्सपांड करके पूरा का पूरा इक्वेशन बन गया। अब यहां पर बच्चों आप देखोगे a1 sin omega t और a2 sin omega t आपको दिख रहे हैं, उसी तरह से a1 cos omega t और a2 cos omega t भी आपको दिख रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, ये sin omega t sin omega t की वैल्यूज है वो एक तरफ लेके आएंगे और cos omega t और cos omega t की वैल्यूज एक तरफ लेके आएंगे। तो यहां पर क्या किया, sin omega t sin omega t की वैल्यूज अलग निकाली है और cos omega t cos omega t की वैल्यूज अलग निकाली है। अब ये जो पहले जो sin omega t है उसमें से sin omega t को कॉमन निकाल लेते हैं और दूसरी जो cos omega t है उसमें से cos omega t को वापस निकाल लेते हैं। तो आ गया ओमेगा t बाहर निकल गया, अब इक्वेशन बन गया ये इस तरह से। अब देखिए बच्चों यहां पर हमें क्या मिल रहा है, a1 cos phi one plus a2 cos phi two, इसको बोलेंगे r cos delta. दोनों भी वैल्यूज क्या है, cos की है, तो इसको हम टेम्परेरीली क्या बोलेंगे, r cos delta. इसमें r क्या होने वाला है, तो इसमें r होने वाला है Amplitude और डेल्टा क्या होने वाला है, डेल्टा होने वाला है इनिशियल Phase, ठीक है, राइट। तो यहां पर ये पहला इक्वेशन बन गया और ये दूसरा इक्वेशन बन गया। अब यहां पर जो है इसकी वैल्यूज वहां पर पुट करने के, तो बच्चों हमें क्या इक्वेशन मिलता है, x net is equal to sine omega t r cos delta plus cos omega t r sine delta, ये वैल्यूज मिल जाती हैं, ठीक। अच्छा।
अब हमें क्या करना है, तो आगे बढ़ना है, तो आगे बढ़ लेते हैं। तो यहां पर हमने क्या किया, यहां पर हमने आर को कॉमन निकाल लिया, तो बच्चों ये इक्वेशन मिल गया। क्या ये मिलता जुलता दिख रहा साइन ए प्लस बी की तरह? ठीक है, मतलब हम इसमें चेंज कर सकते हैं, कर देते हैं। तो ये बन गया R sine omega t plus delta, ये इक्वेशन आ गया। तो आर क्या था बच्चों, आर था हमारा Amplitude और डेल्टा क्या था हमारा इनिशियल Phase। लिख देते हैं, लिख लिया, खत्म कहानी। अब ये जो है यहां पर हमें दो चीजें निकालनी है, पहले तो हमें निकालना है आर और दूसरा निकालनी है डेल्टा, ये दोनों के वैल्यूज हमें निकालनी है। अब निकालते हैं बच्चों आर की वैल्यूज, आर किस तरह से निकाला जाए। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो पहले तो हम क्या करते हैं, पहले हम दोनों इक्वेशंस को लिख लेते हैं। ये हमने लिख लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, दोनों इक्वेशन को सबसे पहले तो स्क्वायर कर लेंगे, उसके बाद उसको ऐड कर लेंगे। तो चलिए इसको स्क्वायर और ऐड कर लेते हैं। अब हमने क्या किया है, इसको स्क्वायर किया तो इतना भयानक का इक्वेशन आपको मिल गया है, राइट। अब इनको ऐड कर देते हैं, तो यहां पर हमको ये वैल्यूज मिल गई हैं। तो लास्ट में क्या दिख रहा है, R square cos square delta plus R square sine square delta. अब यहां पर गौर करने वाली बात है बच्चों, क्या मैं इसमें से आर स्क्वायर कॉमन निकाल सकता हूं? और अगर आर स्क्वायर कॉमन निकाला तो मेरे पास क्या बचेगा, cos square delta plus sine square delta. और मुझे पता है बच्चों cos square delta plus sine square delta क्या होता है, वन होता है। तो मुझे यहां पर क्या मिलेगा, सबसे पहले तो मैं आर स्क्वायर को कॉमन निकाल लेता हूं। तो यहां पर मैंने क्या किया, आर स्क्वायर को कॉमन निकाला तो मेरे पास क्या इक्वेशन आ गया, आर स्क्वायर आ गया। उसके बाद जो ए वन स्क्वायर था, तो यहां पर था A one square cos square phi one plus A one square sine square phi one, उसमें से मैंने क्या किया, ए वन स्क्वायर निकाल लिया। तो अंदर में इक्वेशन क्या आ गई, cos square phi one plus sine square phi one. तो यहां पर कॉस स्क्वायर फाइव वन और साइन स्क्वायर फाइव वन की जगह पे मैं लिख देता हूं वन। उसी तरह जो ए टू स्क्वायर था उसमें से ए टू स्क्वायर में कॉमन निकाल लिया, तो अंदर में इक्वेशन क्या बचा, cos square phi one plus cos square phi two plus sine square phi two. तो ये इक्वेशन मुझे मिल गया। अब यहां पर देखिए दोनों की जगह पे मैं क्या करता हूं, मैं रख देता हूं वन वन, तो मैंने यहां पर रख दिया वन वन। अब क्या बचा, twice A one A two cos phi one minus phi two, ये इक्वेशन बच गया। अब मैं क्या करता हूं, इसको अंडर रूट में कर देता हूं, तो मुझे क्या मिलेगा, r is equal to under root A one square plus A two square plus twice A one A two cos phi one minus phi two. ये तो बच्चों आ गए मेरी आर की वैल्यूज, राइट। अब मुझे निकालना है डेल्टा यानी इनिशियल Phase जो रहेगी उसकी वैल्यूज। तो चलिए उसकी तरफ भी बढ़ लेते हैं। फिर से हम दोनों इक्वेशंस को लिख लेते हैं। लिख लिए बेटा। अब यहां पर क्या करता हूं मैं, दूसरे इक्वेशन को पहले इक्वेशन से डिवाइड कर देता हूं।
ठीक, अब ये इस तरह से डिवाइड किया। अब जो आर आर था, आर आर को मैंने काट दिया है, तो इक्वेशन क्या मिलेगा बच्चों, sine delta upon cos delta क्या आएगा, टेन डेल्टा आ जाएगा। ठीक, अच्छा, और टेन डेल्टा क्या आ गया, A two sine phi two plus A one sine phi one upon A one cos phi one plus A two sine phi two. तो delta is equal to tan inverse ये वैल्यू आ जाएगी, राइट। तो ये वैल्यू मेरे को मिल रही है बच्चों। अब यही है आपका इनिशियल Phase का वैल्यू, ठीक है। इस तरह से हम इसको वैल्यूज को निकाल सकते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, तो ये वैल्यूज हमें मिल गई है, ठीक है, और ये भी वैल्यूज मिल गई है। तो यहाँ पर हम तीन तीन केस देखने वाले हैं। हम कितने केस देखने वाले हैं, यहाँ पर हम तीन केस देखने वाले हैं। पहले जब phi one minus phi two is equal to zero आता है, यानी दोनों की अगर इनिशियल Phase सेम हो तो मुझे क्या मिलेगा, cos phi one minus phi two की जगह अगर मैं जीरो लिख देता हूं, cos जीरो कितना आएगा, वन आएगा। तो मुझे क्या मिलता है, r is equal to under root A one square plus A two square plus twice A one A two. तो यहां पर क्या मिलेगा मुझे, r is equal to A one plus A two, ये मिल जाता है, राइट। उसके बाद अब देखते हैं केस टू। केस टू में मैं क्या करता हूं, अगर phi one minus phi two यानी दोनों Phase के बीच में अगर पाई बाय टू का डिफरेंस है, पाई बाय टू की वैल्यू क्या होती है, तो cos पाई बाय टू की वैल्यू जीरो होती है। तो मुझे क्या मिलेगा, r is equal to under root A one square plus A two square, ये वैल्यू मिलती है, ये वैल्यू मिलती है। अब देखते हैं इसी के अंदर मान लो अगर ए वन और ए टू दोनों सेम हो गए तो क्या होगा, तो यहां पर मिलेगा r is equal to under root two A मिल जाएगा, राइट। अब बात करते हैं केस थ्री की। तो केस थ्री क्या है, तो केस थ्री है phi one minus phi two is equal to pi. तो क्या होता है बच्चों, phi one minus phi two is equal to pi, ठीक। अब यहां पर अगर मैं पाई डालता हूं तो cos phi one minus phi two क्या होता है, cos पाई होता है, और हमें पता है cos phi की वैल्यू माइनस वन आती है, राइट। तो ये इस तरह से क्वेश्चन आएगा। तो r की वैल्यूज क्या आएगी, r की वैल्यू आएगी A one minus A two. और अगर यहां पर ए वन और ए टू को मैं अगर a कंसिडर करता हूं तो r की वैल्यू कितनी आएगी बेटा, r की वैल्यू आएगी जीरो। इतना समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, चलिए बढ़ते हैं। अब यहां पर करना है बच्चों क्या, तो यहां पर पेज नंबर 130 पे क्वेश्चन नंबर 9 लिखा हुआ है, ठीक। तो इसको करते हैं, the displacement of an oscillating particle is given by x is equal to a sin omega t plus b cos omega t, where a, b and omega are constant. ये तीनों जो वैल्यू कैसे हैं, कांस्टेंट है, यानी Amplitude भी कांस्टेंट है और आपका जो ओमेगा है एंगुलर फ्रीक्वेंसी वो भी कांस्टेंट है, उन्होंने कहा है। Prove that particle perform a simple harmonic motion with amplitude a is equal to under root a square plus b square. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले बच्चों हमें ये प्रूव करना है कि ये जो particle है ये सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म कर रहा है और जिसका Amplitude क्या है, Amplitude है under root a square plus B square. तो बच्चों सबसे पहले तो हमें निकालना पड़ेगा जो ए है, एक्सेलरेशन है, वो क्या आएगा, माइनस आर ओमेगा स्क्वायर आता है कि नहीं। अगर वो आता है तो वो ये particle simple harmonic motion perform कर रहा है, अगर नहीं आता है तो ये सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो आइए देखते हैं, तो वैल्यू क्या है हमारे पास, तो x is equal to A sine omega t plus B cos omega t, ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट। तो मैं क्या करता हूं, मैं इससे पहले VELOCITY निकाल लेता हूं। ठीक, यहां पर VELOCITY क्या करना पड़ेगा, मुझे dx by dt करना पड़ेगा, और जब मैं dx by dt करता हूं तो मुझे क्या मिलता है बच्चों, v is equal to A omega cos omega t minus B omega sine omega t मिलता है। अब मैं इसको फिर से डिफरेंशिएट करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा एक्सेलरेशन, राइट। तो एक्सेलरेशन की वैल्यूज क्या आएगी, minus A omega square sine omega t minus B omega square cos omega t, ये वैल्यूज आ गई। अब मैं क्या करता हूं, यहां से माइनस ओमेगा स्क्वायर को कॉमन निकाल लेता हूं, तो मेरे पास क्या बचेगा, minus omega square A sine omega t plus B cos omega t. तो यहां पर मुझे बच्चों जो दिख रहा है A sine omega t plus B cos omega t, ये क्या है, ये एक्स है, डिस्प्लेसमेंट है, तो उसकी वैल्यू मैं यहां पर पुट कर देता हूं, तो मुझे क्या मिलेगा, A is equal to minus omega square x मिल जाएगा। तो ये तो वैल्यू आ गई एक्सेलरेशन की, राइट। तो जो कि सिंपल हार्मोनिक मोशन के एक्सेलरेशन की वैल्यूज होती है minus A minus omega square x आती है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ये जो particle है ये सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म कर रहा है। ठीक, ये इसका स्टेटमेंट लिख दिया। तो यहां से क्या पता चल रहा है हमें कि ये जो particle है ये क्या कर रहा है, तो ये सिंपल हार्मोनिक मोशन परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें नेक्स्ट देखना है a is equal to under root A square plus B square, ये निकालना है, राइट। तो आइए इसे भी निकालते हैं, चलते हैं। <clears throat> ओके, तो यहां पर x is equal to A sine omega t plus B cos omega t. हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको थोड़ा सा चेंज कर देंगे। तो हमें पता है बच्चों sine omega t plus pi by two क्या होता है, कॉस ओमेगा टी। तो यहां पर हम कॉस ओमेगा टी की जगह पे sine omega t plus pi by two कर देते हैं, और यहां पर जो ए साइन ओमेगा टी है ना उसको भी थोड़ा सा चेंज कर देते हैं और क्या लिखते हैं, A sine in bracket omega t plus zero. यानी हमें दो फाइव मिल गया है, दो इनिशियल Phase मिल गए। पहली इनिशियल क्या है Phase जीरो, और दूसरी इनिशियल Phase क्या है पाई बाय टू। तो यहां पर देखिए इसको हमने चेंज कर दिया। ठीक, अब यहां पर हमें पता है r is equal to under root a square plus b square plus two a b cos zero minus pi by two. ये इक्वेशन हमारा यहां से निकल के आएगा। पिछला जो इक्वेशन लिखा था उसी के फॉर्म इस फॉर्म में लिखा, जहां पर ए वन ए टू थी, यहां पर ए और बी है, वहां पर आपका फाइव वन और फाइव टू था, यहां पर जीरो और पाई बाय टू है। तो ये चीजें हमने लिख के रखी है, राइट। आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर बच्चों cos zero minus pi by two क्या होता है, cos pi by two होता है। ठीक, अब यहां पर देखिए आगे बढ़ते हैं, तो हमें पता है cos pi by two क्या होता है, जीरो होता है। तो हमें डायरेक्टली इक्वेशन मिल गया r is equal to under root a square plus b square. तो चलिए बच्चों अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर दी है, दो वैल्यूज दी है x1 और x2 की, और यहाँ पर ये क्या कर रहा है, ये कर रहा है सिंपल हार्मोनिक मोशन। ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, Amplitude और इपोक। इपोक यानी क्या होता है, इपोक यानी वही होता है डेविएशन, जो इनिशियल Phase होती है इसी को इपोक बोलते हैं। ठीक है, याद रखना ये चीज, जो इनिशियल Phase है उसी को हम क्या बोलते हैं, इपोक बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमने x1 और x2 की वैल्यू निकाली है। अब हमें इसको वैल्यूज को कंपेयर करके हमारे इक्वेशन के साथ, तो हमें क्या मिलेगा बच्चों, a1 की वैल्यू क्या है 5 और 51 की वैल्यू है पाई बाई थ्री। उसी तरह से a2 की वैल्यू क्या है 3 और 52 की वैल्यू है पाई बाय फोर। ओमेगा की ओमेगा की वैल्यू तो है 4 पाई, राइट। तो ये सब वैल्यूज हम क्या करेंगे, ये सब वैल्यूज हम लिख लेंगे। ठीक है, अच्छा अब ये जो वैल्यूज है ये हमारे रिजल्टेंट में डाल देंगे तो हमें क्या मिलेगा, इस तरह का ये इक्वेशन मिल जाएगा। जब इसको सिंप्लीफाई करते हैं cos pi by three minus pi by four, तो हमें क्या मिलता है, cos 15 मिल जाता है, राइट। अब हमें क्या यूज करना पड़ेगा, तो हमें बच्चों लॉग टेबल यूज करना पड़ेगा ताकि हम cos 15 की वैल्यू निकाल सके। तो मैंने ऑलरेडी cos 15 की वैल्यूज निकाल के रखी है जो कि है 0.9659 है। ठीक है, तो r is equal to under root thirty four plus thirty into point nine six five nine मिल गई है। यहां पर r की वैल्यूज आएगी जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे seven point nine three five centimetre. अब ये अंडर रूट की जो वैल्यूज है उसके लिए भी आपको लॉग टेबल को यूज करना पड़ेगा। ठीक है, मेरे हिसाब से आप लोगों को लॉग टेबल यूज करना आता है, नहीं आता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए, हम उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियोस बना लेंगे कि किस तरह से लॉग टेबल को यूज किया जाता है, राइट। आगे बढ़ते हैं, अब बच्चों निकालना है डेल्टा, तो डेल्टा निकालते हैं हम यहां पर, इस फॉर्मूले से हम डेल्टा निकालेंगे तो जो सभी वैल्यू है वो सभी वैल्यूज हम इसके अंदर डाल देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, लॉग टेबल यूज करना पड़ेगा और लॉग टेबल से यूज करके हमने ये सब वैल्यूज निकाली है, साइन 45 की, साइन 60 की, कॉस 60 की, कॉस 45 की, सबकी वैल्यूज निकाल के हमने ये इक्वेशन बना के रखा हुआ है। उसके बाद इसको अगर सॉल्व करते हैं तो delta is equal to tan inverse one point three nine five nine आता है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें नेचुरल टेंजेंट का लॉग यूज करना पड़ेगा। तो हमें क्या मिल जाती है, डेल्टा की वैल्यू वो कितनी आती है 54 डिग्री एंड 18 मिनट्स। अगर ये बच्चों आपको वीडियो पसंद आ गया है, लेक्चर आ गया, तो अपने दोस्तों के साथ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.